कलाकंद खाने का हो मन तो बाज़ार से लाने की बजाय आप इसे घर में बहुत ही जल्दी से झटपट से आप इसे बना सकते हैं सिर्फ पाँच से दस मिनट में और बहुत ही टेस्टी बनेगा। इसे बनाने के लिए हमें सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट्स चाहिए। तो चलिए देख लेते हैं इसका बनाने का तरीका। यहाँ पर मैंने एक बाउल में दूध ले लिया है, उसमें दो से तीन चम्मच हम शक्कर डाल देंगे और उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तीन चम्मच यहाँ पर मैंने शक्कर ऐड की है और अच्छे से मिक्स करके इसे हमने साइड में रख देना है। दूध थोड़ा सा गर्म लेंगे कि शक्कर उसमें अच्छे से घुल जाए। अब यहाँ पर मैंने एक पैन रख दिया है चूल्हे पर और उसमें हम डालेंगे एक गिलास दूध और इसमें डालेंगे हम सौ से डेढ़ सौ ग्राम मावा। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ सौ ग्राम मावा लिया है और इसे हमने अच्छे से फोड़ लेना है क्योंकि फ्रिज में था तो थोड़ा सा हार्ड हो गया है और इसे हमने चलाते जाना है मीडियम टू लो फ्लेम पर। तो हम इसे सिर्फ दूध से भी बना सकते हैं, लेकिन इसे बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा और अगर इस तरह से हम मावे से बनाएंगे ना तो बहुत ही जल्दी से बन जाएगा। बस इसे हमने चलाते रहना है मीडियम फ्लेम पर। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर इलायची का पाउडर डाल दिया है, इलायची के दाने को कूट कर डाल देंगे और अगर आपके पास इलायची का पाउडर है तो आप वो भी डाल सकते हैं। और इसे हम चलाते रहेंगे, जो साइड से उसको भी छुड़ाते रहेंगे। तो ये देखिए कितनी जल्दी से ये एकदम गाढ़ा सा हो गया है। इसे मैंने सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए पकाया है और ये देखिए मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी बता रही हूँ। जब ये इतना इस तरह से गाढ़ा हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे शक्कर। पहले हम इसमें शक्कर नहीं डालेंगे वरना बहुत ज़्यादा मीठा हो जाएगा, तो हमें अंदाज़ा नहीं लगेगा। मैंने यहाँ पर चार से पाँच चम्मच जितना मैंने यहाँ पर शक्कर ऐड कर दी है और शक्कर को हम पिघलने देंगे। हाई टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे पका लेना है। और ये देखिए शक्कर पिघल चुकी है और ये अच्छा सा गाढ़ा है, ये बहुत ज़्यादा पतला नहीं है। ये अभी ठंडा होगा ना तो और गाढ़ा हो जाएगा। तो इसके लिए हमने यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और इसे ठंडा कर लेना है। कलाकंद बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ब्रेड का इस्तेमाल किया है। तो ब्रेड की साइड्स को कट कर लेंगे क्योंकि वो हार्ड होती है और इसे बनाने के लिए हमने फ्रेश ब्रेड का इस्तेमाल करना है। तो इसे हम अरेंज कर लेंगे। मैंने यहाँ पर एक कांच की ट्रे ले ली है, आप इसे प्लेट में भी जमा सकती हैं। तो किसी भी कोने को हम नहीं छोड़ेंगे और अच्छे से हमने अरेंज कर लेना है। अब जो दूध हमने शक्कर मिलाकर रखा था तो उस दूध को हमने इस पर डाल देना है। दूध थोड़ा सा नीम गर्म लेंगे तो अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगा ये ब्रेड में। बहुत अच्छी तरीके से हमने दूध को डालना है, पोर करना है कि अच्छे से ये जो ब्रेड है भीग जाए। अब ये मैंने यहाँ पर अच्छे से डाल दिया है और एकदम सॉफ्ट हो गए हैं ब्रेड। अब इस पर हमने जो रबड़ी बनाकर तैयार की है मावे की, वो इस पर से हम डाल देंगे और अच्छे से स्प्रेड करेंगे सब तरफ।
बहुत ही टेस्टी बनेगा फ्रेंड्स, इस तरह से आप ज़रूर ट्राई करना और किसी को आप खिलाएंगे ना वो बहुत ही तारीफ़ करेंगे आपकी। अब इसे हम सब तरफ अच्छे से ब्रेड पर फैला लेंगे। तो यहाँ पर हम डबल लेयर बनाने वाले हैं। तो पहली लेयर हमारी तैयार हो चुकी है, हमने इसे अच्छे से फैला लिया है रबड़ी को। और अब हमने क्या करना है कि इस पर हमने एक और लेयर बनानी है ब्रेड की। तो जिस जगह हमने रखे थे ब्रेड उसी जगह से हमने ब्रेड रख देना है, अरेंज करना है फिर से एक बार। सेम वही प्रोसेस करेंगे हम। तो इस तरह से ब्रेड को हमने लगा लेना है। तो देखना ये कितनी जल्दी से फटाफट से बन जाएगी हमारी कलाकंद की बर्फ़ी। और इस पर फिर से हमने दूध डाल देना है। अच्छे तरीके से दूध डालेंगे हम कि ब्रेड अच्छे से भीग जाए। ब्रेड अच्छे से भीग जाएंगे तो एकदम सॉफ्ट बर्फ़ी बनेगी हमारी। ये देखिए सारा दूध मैंने इसमें इस्तेमाल कर लिया है दो बार में। पहली लेयर में मैंने आधा डाला था और दूसरी लेयर में भी मैंने आधा डाल दिया है, तो पूरा हो गया। अब ऊपर से फिर से एक बार हमने रबड़ी डाल देना है। अब जो बची हुई सारी रबड़ी है उसको हम डाल देंगे। सब तरफ अच्छे से फैलाएंगे, ऐसे नहीं हो कि कोई कोना छूट जाए। अच्छे से फैलाएंगे इसे। अभी हमारा इंस्टेंट ब्रेड वाला कलाकंद रेडी हो गया है। तो इसे हमने क्या करना है, एक से दो घंटे के लिए अगर आपको जल्दी है तो कम से कम एक घंटे के लिए इसे ज़रूर आपने फ्रिज में रखना है। बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगी इस तरह से मिठाई। और अगर आप इसे ज़्यादा रखेंगे, तीन से चार घंटे के लिए रखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग रिज़ल्ट आपको मिलेंगे। तो क्योंकि मैंने इसे वीडियो बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक घंटे के लिए फ्रिज में रखा था और उसके बाद मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था। तो दूसरे दिन ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन गए थे, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और जो ब्रेड रहता है वो अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेता है अपने अंदर ये रबड़ी और दूध को, तो और ज़्यादा टेस्ट आ जाता है मिठाई में। तो आप इस तरह से ज़रूर करना। अगर आपको जल्दी है तो आप उसी वक्त काट सकते हैं, उस वक्त भी बहुत ही टेस्टी लगती है। और अगर आपने आपके घर में कोई मेहमान या गेस्ट आने वाले हैं तो आप इसे बनाकर चार से पाँच छः घंटे के लिए आपने ज़रूर इसे फ्रिज में रख देना है। ये देखिए सारी रबड़ी मैंने इसमें इस्तेमाल कर ली है। अब हम इसे गार्निश करेंगे ड्राई फ्रूट से। मैंने यहाँ पर बादाम और पिस्ते की कतरन से इसे गार्निश किया है। इससे और ज़्यादा टेस्ट में इजाफा होगा कलाकंद के। तो अब इसे हम फ्रिज में रख देंगे एक घंटे के लिए। मैंने यहाँ पर फ्रिज में रखा था और एक घंटे के बाद ये अच्छा सा हो गया है। तो अब हम इसे कट कर लेंगे। तो देखिए बहुत ही माउथ वाटरिंग और एकदम डिलीशियस ही हमारी जो है ना कलाकंद की बर्फ़ी रेडी हुई थी और सभी को बहुत पसंद आई थी घर में। फ्रेंड्स इस तरह से आप ज़रूर ट्राई करना।
और ये देखिए, इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करना, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना न्यू अपडेट्स के लिए। तो ये देखिए कितनी सॉफ्ट और रसीली हमारी बर्फ़ी बनी है, कलाकंद की बर्फ़ी।